Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 15 मार्च का करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, साथ साथ में daily current अफेयर का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाली भारत की पहली और दुनिया की दूसरी महिला खिलाड़ी कौन बनी है? मिताली राज हैं, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हैं और एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में ये सात हज़ार रन बनाने वाली विश्व की प्रथम महिला बल्लेबाज हैं। किस पुरस्कार के विजेता प्रसिद्ध भारतीय एथलीट ईशर सिंह देओल का हाल ही में निधन हो गया? ध्यानचंद पुरस्कार के विजेता थे। ध्यानचंद पुरस्कार जो है खेल के क्षेत्र में आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। 2009 में इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। केंद्रीय कैबिनेट ने बीमा क्षेत्र में विदेशी निवेश की सीमा उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितना करने के लिए बीमा कानून उन्नीस सौ अड़तीस में संशोधन को मंजूरी दी है? चौहत्तर प्रतिशत। उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने one nation one ration card की सुविधा हेतु किस ऐप को लॉन्च किया है? मेरा राशन। हिंदी में कविता संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाली देश की पहली महिला साहित्यकार कौन बनी है? अनामिका इनका नाम है, बिहार की रहने वाली हैं और इनकी हिंदी कविता संग्रह है टोकरी में दिगंत थेरी गाथा। इसी कविता संग्रह के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। 12 मार्च 2021 को क्वाड लीडर्स समिट के किस संस्करण का आयोजन किया गया? पहला ही संस्करण था। क्वाड में चार देश हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। क्रेग ब्रेथवेट किस क्रिकेट टीम के नए टेस्ट कप्तान बनाए गए हैं? वेस्ट इंडीज के। हाल ही में किस कंपनी ने अपने कर्मचारियों के लिए व्हील्स ऑफ लव कार्यक्रम लॉन्च किया है? टाटा मोटर्स ने। दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर फुगाकू को हाल ही में किस देश ने लॉन्च किया है? जापान ने। भारत का पहला समर्पित एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल का उद्घाटन किस हवाई अड्डे पर किया गया है? कंपेगौड़ा, कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि बेंगलुरु में है। 12 मार्च 2021 को चौथे ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल का उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। हाल ही में कर्नाटक की सरकार द्वारा लॉन्च की गई एक्सेलरेटर बेंगलुरु पहल के लाभार्थी कौन है? तो महिलाओं के स्वामित्व वाले सूक्ष्म व्यवसाय जो हैं इनके लिए इस पहल को लॉन्च किया है कर्नाटक की सरकार ने। तो आप चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं?
इनका नाम है Hashmatullah Shahidi. Option D right answer है। ये अफगानिस्तान के पहले ऐसे क्रिकेटर बन गए हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक जड़ा है, यानी 200 रन बनाए हैं अकेले। 443 गेंदों में जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? असगर अफगान है, जो ऑप्शन सी नंबर पे है, ठीक है। वहीं अफगानिस्तान की बात करें तो इसकी राजधानी है काबुल। राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी। यहाँ की संसद का नाम है शोरा या फिर शूरा। मुद्रा का नाम है अफगानी। 9 से 11 मार्च के बीच किसकी अध्यक्षता में आर्थिक और व्यापार के मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह की पहली बैठक आयोजित की गई? तो आर्थिक और व्यापार के मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह की हाल ही में पहली बैठक आयोजित की गई। किसकी अध्यक्षता में? भारत की अध्यक्षता में। भारत ने इसकी अध्यक्षता की। ऑप्शन सी राइट आंसर है। और ये जो बैठक का आयोजन किया गया था इसका थीम था BRICS at 15 intra BRICS cooperation for continuity consolidation and consensus, इसका ये विषय था। ब्रिक्स की बात करें तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का भी आयोजन किया जाता है। पिछली बार 2020 में किसकी अध्यक्षता में ब्रिक्स समिट का आयोजन किया गया था? रूस की अध्यक्षता में वर्चुअली तरीके से आयोजित किया गया था। और ब्रिक्स समिट 2021 के लिए अध्यक्ष कौन है? भारत है। यानी इस साल जो सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा उसकी अध्यक्षता भारत करेगा। ब्रिक्स में 5 सदस्य देश हैं, बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से South Africa. South Africa BRICS में 2010 में शामिल हुआ था। पहली बार ब्रिक्स मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन 2006 में किया गया था न्यूयॉर्क में, और पहला औपचारिक ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन 2009 में किया गया रूस की अध्यक्षता में। इसीलिए ऐसा माना जाता है कि ब्रिक की स्थापना 2009 में की गई थी, ठीक है, ब्रिक के नाम से। वहीं ब्रिक्स बना ये कब? 2010 में, जब इस साउथ अफ्रीका इसमें मिल गया। किस राज्य की सरकार ने सहेली समन्वय केंद्र योजना लॉन्च किया है? तो सहेली समन्वय केंद्र योजना शुरू किया है दिल्ली की सरकार ने। ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो महिलाओं के सामाजिक और आर्थिक विकास के उद्देश्य से इस योजना को लॉन्च किया गया है, सहेली समन्वय केंद्र योजना। इस योजना के तहत दिल्ली में 500 आंगनवाड़ी हब बनाए जाएंगे और इन्हें सुबह के 4 बजे आंगनवाड़ी केंद्र के रूप में इस्तेमाल करने के बाद बाकी समय के लिए महिलाओं द्वारा इन केंद्रों का सेल्फ हेल्प ग्रुप या फिर इंडिविजुअल स्टार्टअप के इंक्यूबेशन सेंटर के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। यानी ये जो केंद्र होंगे ये आंगनवाड़ी के रूप में तो इस्तेमाल होंगे ही, साथ साथ में जो भी महिला हैं इसे अपने इंडिविजुअल स्टार्टअप के इंक्यूबेशन सेंटर के रूप में इस्तेमाल कर पाएंगी।
दिल्ली की सरकार ने हाल ही में अपना बजट पेश किया था, उस बजट का नाम रखा था देशभक्ति बजट, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। और दिल्ली में ही मोहल्ला क्लिनिक चलाया जाता है, तो हाल ही में दिल्ली की सरकार ने 100 महिला मोहल्ला क्लिनिक स्थापित करने की घोषणा की है केवल महिलाओं के लिए। दिल्ली की सीमा भारत के दो राज्यों से लगती है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। यहाँ के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। मुख्यमंत्री कौन है आप सभी लोग जानते होंगे, अरविंद केजरीवाल। मुख्य न्यायाधीश हैं धीरू भाई नारायण भाई पटेल यानी डी एन पटेल। जिलों की संख्या 11 है। लोकसभा सीट 7, राज्यसभा सीट 3, विधानसभा सीट 70। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रमुख आईटी कंपनी विप्रो के यूरोपीय व्यापार क्षेत्र के लिए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ कौन बने हैं? तो भारत की प्रमुख आईटी कंपनियों में से एक है विप्रो। इसके यूरोपीय व्यापार क्षेत्र के सीईओ बनाए गए हैं Pierre Bruno. Option A right answer है। अब ये बताइए कि भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी कौन सी है? टीसीएस है, यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी है। विप्रो की बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में की गई थी। मुख्यालय बेंगलुरु में है। बेंगलुरु को ही भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है, वहीं विश्व का सिलिकॉन वैली कहा जाता है कैलिफोर्निया को। विप्रो के चेयरमैन हैं रिशद प्रेमजी, सीईओ हैं थियरी डेलापोर्टे। अगला क्वेश्चन है, दूरसंचार infrastructure company American Tower Corporation यानी एटीसी के एशिया प्रशांत क्षेत्र के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एटीसी के एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए अध्यक्ष बनाए गए हैं Sanjay Goyal. Option A right answer है। संजय गोयल को अमित शर्मा की जगह नियुक्त किया गया है। अमेरिकन टावर कॉरपोरेशन जो है ये नेटवर्क के लिए टावर स्थापित करती है, जो कि अमेरिका की कंपनी है। ये भारत में प्रवेश की थी 2007 में और तब से अब तक भारत में ये लगभग पचहत्तर हज़ार से अधिक टावर स्थापित कर चुकी है। अमेरिकन टावर कॉरपोरेशन इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। हेडक्वार्टर अमेरिका के मैसाचुसेट्स के बोस्टन में है। चेयरमैन, प्रेसिडेंट और सीईओ हैं टॉम बार्टलेट। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीकांत मोघे का इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया। वे किस क्षेत्रीय सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता और थिएटर कलाकार थे? श्रीकांत मोघे ये मराठी सिनेमा के बहुत ही प्रसिद्ध अभिनेता और थिएटर कलाकार थे। हाल ही में इनका इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया है। इनकी कुछ प्रमुख मराठी फिल्में हैं, उसे जान लीजिए। उम भारत, वासुदेव बलवंत फड़के, मधुचंद्र, सिंहासन और गम्मट जमात इनकी ये प्रसिद्ध मराठी फिल्में हैं।
वित्त वर्ष 2020-21 में मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो मनरेगा के तहत किसी भी व्यक्ति को 100 दिन का रोजगार दिया जाता है, तो इसी के तहत रोजगार देने के मामले में पहला स्थान मिला है छत्तीसगढ़ को। ऑप्शन ए राइट आंसर है। वहीं दूसरे स्थान पे पश्चिम बंगाल है और तीसरे स्थान पे संयुक्त रूप से बिहार और असम है और चौथे स्थान पे है ओडिशा। ठीक है, तो मनरेगा के तहत सबसे अधिक रोजगार प्रदान किया छत्तीसगढ़ ने वित्त वर्ष 2020-21 में। तो छत्तीसगढ़ ने मनरेगा के तहत 2020-21 में अब तक सोलह करोड़ छः लाख चौरासी हजार मानव दिवस रोजगार सृजित किए। यहाँ पे मानव को रोजगार नहीं दिए, ध्यान दीजिए, मानव दिवस यानी इतने दिन का रोजगार सृजित किया छत्तीसगढ़ ने। मनरेगा की बात करें तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 में पारित हुआ था और ये लागू हुआ था 2006 में। मनरेगा का इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. अब इसे नरेगा के नाम से जाना जाता है, यानी national rural employment guarantee act. ठीक है, अब यहाँ पे मनरेगा का बात चला है तो एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा, इसके तहत 100 दिन का रोजगार दिया जाता है, लेकिन हाल ही में जनवरी 2021 में उत्तराखंड की सरकार ने मनरेगा के तहत राज्य में 150 दिन का रोजगार देने की घोषणा की है। आंसर था छत्तीसगढ़, उसके बारे में जान लीजिए। सात राज्यों से इसकी सीमा लगती है, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। इसका गठन हुआ था मध्य प्रदेश से अलग करके एक नवंबर 2000 ईस्वी को। राजधानी रायपुर, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके, मुख्य न्यायाधीश हैं पी आर रामचंद्र मेनन। यहाँ का हाई कोर्ट बिलासपुर में है। जिलों की संख्या 28 है। लोकसभा सीट 11, राज्यसभा सीट 5, विधानसभा सीट 90। राजकीय पशु जंगली भैंसा, राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना, राजकीय वृक्ष साल। साइला, सुआनाचा, डागला, पाली, दिवारी, टपाली, नवारानी, पंडवानी, गौड़ी तथा पंथी यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। इंद्रावती नेशनल पार्क, कांगेर घाटी नेशनल पार्क और गुरु घासीदास नेशनल पार्क सभी छत्तीसगढ़ में है। गंगरेल बांध ये महानदी पर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उस कंपनी का नाम बताइए जो 17 मार्च 2021 को भारतीय एक्सचेंजों में सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध होने वाली पहली भारतीय गेमिंग कंपनी बन जाएगी। इस कंपनी का नाम है Nazara technology limited. Option D right answer है। तो इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी आईपीओ के साथ इसे भारतीय एक्सचेंजों में सूचीबद्ध किया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि मान के चलते हैं कोई भी कंपनी स्थापित की जाती है, जब वो शुरुआती स्टेज में रहता है तो आम जनता उसमें निवेश नहीं कर सकता है जब तक उसे भारतीय एक्सचेंजों में सूचीबद्ध न किया जाए। जैसे कि रिलायंस है, एयरटेल है और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो कि एक्सचेंजों में सूचीबद्ध हैं, तो उसमें आम जनता निवेश कर सकती है। उसी तरह से ये भारत की पहली ऐसी गेमिंग कंपनी बन गई है जिसे भारतीय एक्सचेंजों में सूचीबद्ध किया गया है, यानी आम आदमी जो है इसमें निवेश कर सकता है। इस कंपनी के मालिक का नाम है राकेश झुनझुनवाला। चलिए अगला क्वेश्चन है, 12 जनवरी 2021 को इसरो ने हवाओं में व्यवहारिक बदलाव और प्लाज्मा गतिशीलता पर अध्ययन के लिए किस नाम से एक साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया है? इस साउंडिंग रॉकेट का नाम है R H five sixty. Option C right answer है। हाल ही में इस रॉकेट को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया। इस रॉकेट का मुख्य काम क्या है? वायुमंडल में हवाओं में व्यवहारिक बदलाव की जांच करना और साथ-साथ में प्लाज्मा गतिशीलता पर अध्ययन करना इस रॉकेट का मुख्य कार्य है। इसरो ने पिछले महीने ही 28 फरवरी को एक साथ 19 उपग्रहों को लॉन्च किया था। इसमें एक ब्राज़ील का उपग्रह था अमेजोनिया वन, जो कि अमेजन के जंगलों पर निगरानी करने के लिए लॉन्च किया गया। और भारत के इसमें उपग्रह थे जिसमें से एक प्रमुख उपग्रह था जिसका नाम था सिंधु नेत्र। सिंधु नेत्र का काम है समुद्र में युद्धपोत और जहाज़ों पर निगरानी रखना। तो इन दोनों को याद रखिएगा, अमेजोनिया वन उपग्रह ब्राज़ील का है और सिंधु नेत्र का क्या काम है उसे ध्यान में रखिए। तो एक साथ 19 उपग्रहों को इसरो ने लॉन्च किया था 28 फरवरी 2021 को। किस रॉकेट से लॉन्च किया था? P S L V C fifty one से लॉन्च किया था। पी एस एल वी का मतलब होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। इसरो की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी। मुख्यालय बेंगलुरु में है। चेयरमैन है डॉक्टर के सिवन। इसरो का मोट्टो है space technology in the service of humankind. Satish Dhawan space centre कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में है। इसरो का ही एक और शाखा है Thumba equatorial rocket launching station. ये कहाँ पर है? केरल के तिरुवनंतपुरम में है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान के किस क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर पूर्व दिग्गज गेंदबाज शोएब अख्तर के नाम पर रखा गया है? तो पाकिस्तान में एक स्टेडियम है, इसका नाम है के आर एल स्टेडियम, यानी खान रिसर्च लेबोरेटरीज स्टेडियम। इसे रावलपिंडी स्टेडियम भी कहा जाता है। इसी स्टेडियम का नाम रखा गया है Shoaib Akhtar stadium. Option B right answer है। शोएब अख्तर कौन थे आप सभी लोग जानते होंगे, पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज थे। इन्हीं के नाम पर इस स्टेडियम का नाम रखा गया है।
पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है डुरंड रेखा, और पाकिस्तान भारत के बीच में जो सीमा रेखा है उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। कैपिटल है इस्लामाबाद। यहाँ के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी, प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। यहाँ के संसद का नाम है नेशनल असेंबली और मुद्रा का नाम है पाकिस्तानी रुपया। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, माहे, कराईकल और यनम किस राज्य के जिले हैं? तो ये तीनों जिले हैं पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश के। ऑप्शन डी राइट आंसर है। पुडुचेरी में कुल चार जिले हैं, एक जिला है पांडिचेरी, ठीक है। माहे जो जिला है ये केरल में है, कराईकल जिला, कराईकल और पांडिचेरी ये तमिलनाडु में है, और यनम जो जिला है ये आंध्र प्रदेश में है। दूसरा क्वेश्चन था, संयुक्त अरब अमीरात का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी दुबई। वैसे संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है अबू धाबी। अब चलिए इतिहास से दो प्रश्न पूछता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। पहला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था? दूसरा क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो कमेंट करके बताइए आंसर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।